राधे राधे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि जब हम kartiksnan करते हैं और कार्तिक माह में पूजा करते हैं तो हमें किस किस सामग्री की ज़रूरत पड़ती है। तो देखिए, पहले ही दिन आप जो है इस तरीके से अपनी पथवारी बोलें, अपनी तुलसा माता का जो आपने गमला वगैरह पौधा वगैरह लगाना हो वो लगा लें। और शालिग्राम भगवान जी को भी आप ज़रूर से बिठाएं तुलसा जी के पास, क्योंकि उनकी भी जो है कार्तिक के महीने में पूजा करने का विशेष ही फल होता है। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने का-, अपने जो है शालिग्राम भगवान जी को भी बिठा लिया है श्रृंगार वगैरह करके। और इनकी भी वीडियो आपको चैनल पर मिल जाएगी कि हम पथवारी कैसे बोते हैं, शालिग्राम जी का श्रृंगार कैसे करेंगे, तो आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और आपको पथवारी से रिलेटेड और कार्तिक के महीने से रिलेटेड सारी वीडियोज़ मेरे चैनल पर मिल जाएंगी, आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और kartiksnan का बहुत ज़्यादा महत्व होता है। तो देखिए, हमें रोज़ सुबह पूजा में क्या-क्या सामग्री लगेगी मैं आपको वो बता देती हूँ। तो चलिए देख लेते हैं हमारी रोज़ की सामग्री। तो देखिए, सबसे पहले तो हम इस तरीके से थाल तैयार कर लेंगे। आपको एक टोकरी वगैरह बना लीजिएगा। फल फूल तो आप रोज़ ताज़ी लेंगे चढ़ाने की चीज़ें, अदरवाइज़ बाकी सारी चीज़ें हमारी रोज़ की सेम ही होंगी। तो देखिए, यहाँ पे हम कलावा ले लेंगे, मोली, और उसके बाद यहाँ पे हमने ये एक कुलिया में दही ली है, एक में दूध लिया है पथवारी पे चढ़ाने के लिए। आप चाहें तो रोज़ चढ़ा सकते हैं या आप एक दो दिन छोड़ के चढ़ा सकते हैं। और हमें यहाँ पर एक दीपक चाहिए होगा। आप यहाँ पे देसी घी का ले सकते हैं, तिल के तेल का ले सकते हैं। मैंने यहाँ पे देसी घी का लिया है। साथ में हमें यहाँ पे तिलक करने के लिए इस तरीके का चोपड़ा चाहिएगा। इसमें हमने हल्दी ली है, हमने रोली ली है, चावल लिए हैं। आप इस तरीके का एक चोपड़ा बना के तैयार रख लें। और ये देखिए, ये हमने यहाँ पे कुछ फ्रूट ले लिए हैं। साथ ही में हमने यहाँ पे ये धूप ली है, धूप दिखाने के लिए। और आप मीठे में भोग लगाने के लिए रोज़ या तो गुड़ ले लें या कोई मिठाई ले लें, पताशा ले लें, चीनी ले लें, मिश्री ले लें, तो आप कुछ भी ले सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ये देखिए, हमें लेगा, लगेगा एक लोटा जल। तो यहाँ पे जब हम कथा वगैरह भी करते हैं और तुलसा सींचने के लिए, पथवारी सींचने के लिए, सूर्य भगवान को अर्घ देने के लिए हमें एक लोटा जल चाहिए होता है। तांबे का लोटा लें तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि हम सूर्य भगवान को भी जल देंगे। तो इसी लोटे में ना आप जो है दूध दही वगैरह डाल के भी इसे जो है पथवारी माता को सींच सकते हैं। लेकिन अगर आप ज़्यादा डालेंगे ना तो हमारी पथवारी माता खराब हो जाती है, पौधा अंदर से खराब होने लगता है। तो आप बिल्कुल हल्का हल्का सा ही छींटा दें। उसके बाद हम यहाँ पर फूल माला और फूल ले लेंगे। अगर आपको मिल जाते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो आप बिना फूल के भी पूजा कर सकते हैं। साथ ही में हमें ये देखिए इस तरीके की कार्तिक महात्म्य की एक किताब चाहिए होगी और एक किताब हमें चाहिए होगी रोज की कहानियों की। तो देखिए, इसी में सारी कहानियाँ होती हैं जो कार्तिक में पढ़ी जाती हैं। ग्यारह बारह तेरह कहानी रोज करी जाती हैं। और वैसे मैं इन सबकी वीडियो चैनल पे डाल दूंगी, आप वहाँ से भी जाके चेक कर सकते हैं। सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक ना किया हो, ताकि नोटिफिकेशन रोज आपके पास आ जाए। उसके बाद ये देखिए, यहाँ पे कुछ आप रोज दक्षिणा जरूर चढ़ाएं, चाहे तो आप पाँच रुपये, दस रुपये, नहीं तो एक का सिक्का, दो का सिक्का, कुछ भी दक्षिणा आप रोज चढ़ा सकते हैं। इकट्ठी होने के बाद उसे बाद में आप दान कर दीजिएगा लास्ट में। तो ये किताबें चाहिएंगी हमें।
साथ में पथवारी माता पे ना आंवला, शकरकंद, ये सब सिंगाड़े वगैरह चढ़ाने का बहुत पुण्य होता है। तो अगर हो सके तो आप रोज एक एक भी चढ़ा सकते हैं, या फिर आप हफ्ते में किसी भी एक दिन पाँच पाँच आंवला चढ़ा सकते हैं। जैसा आपको ठीक लगे आप उस हिसाब से आंवला भी चढ़ाएं। और हम माचिस ले लेंगे हमारी जो है जोत के लिए। तो आप एक चोपड़ा, एक थोड़ा छोटी सी ना टोकरी वगैरह कुछ बना लें, जिसमें अगर आप भोग वगैरह की चीज़ें तो रोज़ सुबह ले लेंगे, लेकिन आप बाकी की चीज़ें एक जगह इकट्ठी करके रख लीजिए, ताकि आपको रोज़ सुबह सुबह ना थोड़ी भाग दौड़ कम करनी पड़े और बस अपनी टोकरी उठाई और हो गया। और इसकी पूजा कैसे करनी है उसकी वीडियो भी आपको चैनल पे मिल जाएगी, उसे भी आप ज़रूर देखिएगा। और इसी तरह के की पाठ पूजा से रिलेटेड सारी वीडियोज़ आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगी, उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। और अगर पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।